नबश्कार दोस्तों मैं हूं Mr.Teki और आज एक और नई वीडियो में अपने चैनल पर लेकर आया हूँ आज मैं करूँगा अन्बॉक्सिंग एक नूली लांच डिवाइस Smartron का SRT फोन जिहां दोस्तों यह सचिन तंदूल का ब्रैंड़ेट फोन है और इसके इलाबा मैं दूंगा इस फोन का ओवर्व्यू और अपने फर्स्ट इंप्रेशन्स तो और देर ना करते हुए दोस्तों चलते है इस फोन की अन्बॉक्सिंग के तरफ और फिर दूंगा मैं इसका ओवर्व्यू और दोस्तों यह फोन में पास दिलिवर हो गया है आज ही दिलिवर हुआ है यह मुझे और मैंने इसको फिलिपकार्ट से खरीदा था और इस इस हाव इट लोक्स यहां पर आप देख सकते हैं सामने सचिन तंदूल करजी की फोटो है इसर्ट इपन की ब्रैंडिंग है वाल कॉम स्नाप ड्रागन प्रोसेसर के बारे में बता रखा है और अगर मैं यहां पर चेक करों सो यहां पर प्राइस मेंचिन कर रखा है थीरह हजार नौसो निन्यानवी रुपे और बॉल नम्बर लिका हुए है टीफाइवाइव तु अब लेट में कुक्ली ओपन डिस मेरे प्राइस प्राइस तो यहां पर अगरड़ अगरेखा है धोर प्राइस मेरे प्रूसे साचिन तंदूलकर अब को एक आपर और सबसे पहले मिलते है सर्ट होन क्विक गाइड अशित् परती दे रखी है design and engineer in india all right so let me keep this aside for a second and check करते हैं और क्या क्या accessories है so यहाँ रखा है कुछ data cable जैसा sign check करें जी हाँ आपको एक data cable मिलती है so this is the usb type c data cable और check करते हैं so this seems to be the charger yes all right right so यहाँ पर mention करका है dc5 volt 2 ampere and 9 volt 2 ampere so surely this supports a qualcomm charge 2 so let me keep this aside and उसके इलाबा phone में और कुछ नहीं मिलता all right so इन सब चीजों को side रखते हैं or let's concentrate back on the device this is how it looks like and let me do the first boot power button यहाँ दिया गया है so दोस्तों यह phone को मैं फटाफट सेटप कर लेता हूं और उसके बाद मैं आपको ले कर सलूंगा इस phone के overview के तरफ so right दोस्तों मैंने इस phone को सेटप कर लिया है and this is the first look of the device the smartron SRT phone यह इस तरीके से आपको नजर आता है basically अगर मैं देखूं तो complete stock android experience दिया गया है यहां पर और अगर फोन के बारे में थोड़ा मैं आपको बताऊं तो यहां पर फ्रेंट में दिया गया है पांच मेगा पिक्सल का वाइगनल लेंस और जो यह डिस्पले लगा है यह 5.5 इंच का IPS LCD डिस्पले है with 1080p resolution so pixel density है that is 401 pixel per inch और अगर हम अवलेबल RAM और memory की बात करें so yes here it is 64 GB internal memory वाला यह फोन है जिसमें से आपको 58 GB memory मिलती है और अगर मैं सारी apps को यहां पर clear करके settings में जाकर check करूं कि कितनी RAM अभी फिलाल अवलेबल है memory कितनी अवलेबल है sorry right so जैसे कि आप देख सकते हैं approximately 2 GB के आसपास दिखा रहा है यहां पर की RAM जो है free है तो physical overview में अगर हम बात करें तो यहां पर backlit keys दे रखी है and मतब यहां पर shapes नहीं बना रखी keys की but this works as the off screen keys but I do feel की on screen keys का भी option होना चाहिए yes so on screen keys का भी option दे रखा है यहां पर and we also have the adaptive brightness का option in the display and settings menu आप देख सकते हैं कि इस तरीके से कुछ नजर आता है and अगर इसमें जो software run हो रहा है अगर मुसके बारे में बात करें so यह run हो रहा है android 7.1.1 पर android nougat पर run हो रहा है और अगर security patch अगर हम check करते हैं तो 5th February 2017 का security patch इसमें डला हुआ है so यह एक अच्छी बात है कि आपको stock experience मिलता है android nougat का इस phone में so जैसे कि आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से icons यहां पर है so this is the complete stock experience from the android तो ज्यादा bloatware आपको इसमें मिलता नहीं है और अगर हम apps के बारे में भी बात करें जो out of the box आपको मिलती है so शायद देखिए यह Microsoft के कुछ apps हैं जो आपको out of the box मिलती है surely यह applications को आप रिमूब नहीं कर सकते यहां से यहां पर आपको left side में कुछ नहीं मिलता है and right side में आपको volume rocker keys दे रखी है and power button उपर की तरफ दे रखा है so यहां पर surely अगर हम check करें single handed use में since power button यहां पर होता है तो लोग आसानी से मतलब में यहां पर अराम से बंद कर सकता हूं but since power button उपर है तो मुझे phone को ऐसे slide करके इसको बैसे बंद करना पड़ेगा so that is a little uncomfortable while using the phone और phone के गिरने के chances भी होते हैं उसके इलावा अगर मैं बात करूं अपर की तरफ so आपको 3.5 mm jack भी मिलता है and there is a primary microphone and नीचे की तरफ speaker grill दी गई है and there is a USB type C port and यह Qualcomm Charge 2 support करता है so surely हम इसका battery charging test जरूर परफॉर्म करेंगे and अगर हम पीछे चेक करें तो यहां पर पीछे की साइड आपको मिलेगा 13MP का कैमरा यह एक अटोफोकस कैमरा है with the phase detection autofocus technology with f 2.0 aperture and यहां पर आमको मिलता है fingerprint sensor fingerprint sensor अगर मैं आप लोगों को दिखा हूं यहां पर कैसे काम करता है तो आप देख सकते हैं right so अभी तक तो खीक काम कर रहा है like 10 times में से 9 times सही काम कर रहा है यह phone so I don't feel any problem while using this fingerprint sensor जो इसकी back है वो एक removable back है मैं आपको निकाल के दिखाता हूं दोस्तों यहां पर right so जैसे कि आप देख सकते हैं यह एक removable back है so these are the two sim slots यह dual sim card support के साथ आता है and yes geosim भी इसमें काम करेगा and since इसमें कोई expandable memory slot नहीं दिया गया है so you will only find these two memory card slot and this is the plastic body polycarbonate body so looks fine इस फोन के performance के बारे में बात करूं तो इसमें लगा है Qualcomm Snapdragon 652 chipset और जो graphic support मिलता है वो मिलता है Adreno 5 110 से उसके इलावा इस फोन में लगे सेंसर की बात करें तो आपको gyroscope sensor भी मिलता है और उसके इलावा light or proximity sensor भी दिया गया है जैसे कि आप देख सकते है and you also get the magnetic field sensor that is NFC support यहां पर आपको मिलेगा 5.5 इंच का यह device है but still it's not that heavy और अगर मैं इस फोन की थिकनेस को compare करूं with the Redmi Note 4 तो आप देख सकते है almost same है दोनो यहां पर और अगर फोन का size भी मैं यहां पर compare करूं तो आप देख सकते हैं दोनों की थिकनेस almost same है but जबकि मुझे थोड़ा सा Redmi Note 4 हेवी लग रहा है as compared to the Smartron SRT phone and अगर इवन मैं इसको compare करूं with Honor 6X तो Honor 6X इन दोनों फोन से थोड़ा सा पतला लग रहा है मेरेको यहां पर इसमें लगे बैटरी के बात करें तो इसमें नॉन रिमोवेबल 3000 mAh की बैटरी लगी हुई है पीछे अगर बात करें इस फोन की कैमरा की तो कैमरा की एप इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा यहां पर आपको different जो है options दिये गए हैं left side पर और right side पर so swipe का कोई option यहां पर मुझे लग नहीं रहा so swipe करने से जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जो आपने shoot करें है photos या videos वो आ जाएंगे and अगर हम mode में बात करें यहां पर तो यह सारे modes आपको दे रखे हैं night mode दे रखा है manual mode भी दे रखा है और अगर हम manual mode चेक करें यहां पर आप देख सकते हैं manual focus, wide balance, ISO और shutter speed आप चारो को control कर सकते हैं so यह एक अच्छा option है and this is the front facing camera यह 5 megapixel का wide again less है जैसे कि आप देख सकते हैं और settings में अगर हम जाकर चेक करें तो video quality में यहां दोस्तो आप देख सकते हैं 4K video recording भी दी गई है यहां पर so surely यह एक अच्छा point है 4K video recording देना and check करते हैं focus right so focus भी अच्छा काम कर रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं autofocus technology है इसमें and काफी अच्छे तरीके से काम कर रही है और इस phone के video mode के जारफ अगर हम जाएं this is the video mode और मेरे ख्याल से slow motion भी दिया गया है इस phone में that is a plus point so मेरे जो first impressions है इस phone को use करते वक्त वो कुछ इस तरीके से हैं कि phone मुझे use करने में काफी ठीक लग रहा है display surely इतना sharp नहीं है and colors इतने natural नहीं लग रहा है display में but yes इस price range में हमें एक better display जरूर मिलता है Redmi Note 4 में और उसके इलावा performance wise अभी तक कोई issue नहीं आरा है use करने में and even कुछ games युए अभी खेल के लेगी है I didn't find any kind of a lag so we'll do a speed test comparison with Redmi Note 4 और और अलसो battery charging test और camera test or perform करेंगे so हमें इस phone के बारे में और बहतर पता चलेगा so दोस्तो कोई और doubts है इस phone को लेकर आप comment section में जरूर mention कर सकते हैं ये personally मैंने खरीदा है flip card से तो मैं इसको रखूंगा अपने पास और टेस्ट करूंगा इस phone को और अगर आप इस phone का drop test को देखना चाहते है तो आप इस video के नीचे comment करिए अगर कुछ comment से मुझे लगा कि इसका drop test करना चाहिए तो मैं जरूर perform करूंगा तो दोस्तो ये थी video SRD phone की unboxing और overview की बताएगा आपको कैसा लगा ये video अगर अच्छा लगा तो like बटन को जरूर क्लिक करिए और बताएगे आपको comment section में अगर कुछ कहना चाहते हैं इस phone के बारे में ऐसी और videos को देखने के लिए subscribe करिए मेरे channel को अभी के लिए इतना ही धन्यवाद